Uttar Pradesh के Azamgarh के धरनी ताजनपुर गांव में एक दलित प्रवासी मजदूर की आत्महत्या की सूचना के बाद रिहाई मंच का एक प्रतिनिधि मंडल ने पीड़ित परिवार से मुलाकात की। रिहाई मंच के महासचिव राजीव यादव, बांकेलाल, विनोद यादव, अवधेश यादव और धर्मेंद्र इस प्रतिनिधि मंडल में शामिल थे। रिहाई मंच महासचिव राजीव यादव ने कहा कि दिल्ली से Azamgarh लौटे दलित प्रवासी मजदूर अंगद राम की मौत के कारणों की उच्च स्तरीय जांच करवाई जाए। यह मानवाधिकार का गंभीर मसला है, क्योंकि कोरोना महामारी के दौर में प्रवासी मजदूर द्वारा मुश्किल से अपने घरों को पहुंचे हैं और वहां पर अगर उनकी हत्या कर आत्महत्या कहा जा रहा है तो ऐसे में यह आने वाले दिनों में गंभीर संकट खड़ा कर देगा। इस मामले में अब तक ना परिजनों से किसी प्रकार का पुलिस ने कोई बयान लिया है और ना ही उनके आरोपों के आधार पर शिकायत ही दर्ज की है। ऐसे में गांवों के दबंगों का मनोबल बढ़ेगा, जिससे प्रवासी मजदूर के परिवारों को डर भय के साये में जीना होगा, क्योंकि प्रवासी मजदूरों का गांवों में वो सामाजिक आधार नहीं जो इस प्रकार के दबंगों का है। गत दिनों अंगद राम की पेड़ पर टंगे फोटो को लेकर बहुत से सवाल हैं जो परिस्थितिजन्य सबूत हैं, जिनको अनदेखा नहीं किया जा सकता, क्योंकि व्यक्ति झूठ बोल सकता है लेकिन हालातों के सबूत नहीं। इस मामले में ऐसे सबूतों के बारे में परिवार बताता है कि पहली नज़र में ही लग रहा है कि उन्हें मारकर पेड़ पर टांग दिया गया, क्योंकि फोटो में साफ देखा जा सकता है कि अंगद के पैरों में जो चप्पल थी वो सामान्य स्थिति में पैरों में ही मौजूद थी। ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि कोई व्यक्ति अगर फांसी लगाएगा तो तड़पेगा और छटपटाएगा, ऐसे में चप्पल उसके पैरों में नहीं टिक सकती। अंगद राम की मृत्यु ने एक साथ कई सवाल खड़े कर दिए हैं, जिस पर रिहाई मंच के पदाधिकारियों ने प्रशासन से, पुलिस से इस घटना की निष्पक्ष जांच करने के लिए मांग की है। पच्चीस वर्षीय अंगद राम की पत्नी रवीना ने बताया कि उनके पति नई दिल्ली में जी टी बी अस्पताल की कैंटीन में नौकरी करते थे। पहले वह ताहिरपुर गांव दिल्ली में रहते थे, पर कमरे का किराया ज़्यादा था तो वे गाज़ियाबाद के डिस्टेंस कॉलोनी भोगपुरा में रहने लगे और अंगद वहां से नौकरी पर जाने लगे। लॉकडाउन में काम बंद हो गया था। रवीना गर्भवती थी। दस अप्रैल को बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ। वहां न खाने की कोई व्यवस्था थी न चिकित्सा की।
पैसे ख़त्म होने के बाद रवीना अपनी मां के यहाँ से पैसे मंगाए और दिल्ली से Azamgarh ट्रेन द्वारा पति के साथ आई। रवीना पति की आत्महत्या की पूरी कहानी को न सिर्फ नकारती है बल्कि कहती है कि उनकी हत्या हुई है। कोई आदमी आत्महत्या करेगा क्यों? वे बताती हैं कि उनके पति राजेश सुल्तानपुर अपने मौसी के घर गए हुए थे और पाँच जून की शाम छः बजे के करीब घर से लौट कर आए, लेकिन उन्होंने चाय तक नहीं पी और कहा कि प्रधान जी बुला रहे हैं, मैं मिलकर अभी आता हूँ। रात आठ बजे के करीब उनकी माता विमलोता पता करने प्रधान के घर गई तो प्रधान घर पर नहीं थे। अंधेरा होने के बाद भी जब वह नहीं लौट कर आए तो घर वाले चिंतित होकर ढूंढने लगे। अगले दिन छह जून की सुबह घर के लोग खेतों में काम कर रहे थे कि सुबह के तकरीबन नौ बजे गांव के एक लड़के ने सूचना दी कि अंगद को की लाश नींबू के पेड़ पर लटक रही है। यहाँ पर अनेक तरीके के सवालात खड़े होते हैं। यहाँ पर क्षेत्र का जो प्रधान है वह भी शक के दायरे में आता है। पुलिस ने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की है।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.